नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम पांच दिलचस्प बातें साझा करेंगे जो शायद आप नहीं जानते होंगे। तो आराम से बैठें, आराम करें और अपने दिमाग को खुश करने के लिए तैयार हो जाएं। क्या आप जानते हैं कि कनाडा दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश है, लेकिन इसका जनसंख्या घनत्व चौथा सबसे कम है। इसका मतलब है कि कनाडा में एक्सप्लोर करने के लिए बहुत सारी जगह है। लगभग दस मिलियन वर्ग किलोमीटर के भूमि क्षेत्र के साथ कनाडा जंगलों, पहाड़ों, झीलों और बहुत सी चीजों का विशाल घर है। वास्तव में कनाडा में तीस लाख से अधिक झीलें हैं, जो इसे दुनिया में सबसे अधिक झीलों वाला देश बनाती है। क्या आप जानते हैं कि संयुक्त राज्य अमेरिका का सबसे ऊंचा पर्वत वास्तव में अलास्का में स्थित है? माउंट डेनाली, जिसे पहले माउंट मैककिनले के नाम से जाना जाता था, बीस हज़ार तीन सौ दस फीट की ऊंचाई पर स्थित है। डेनाली अलास्का रेंज का हिस्सा है और डेनाली नेशनल पार्क और संरक्षित क्षेत्र में स्थित है। डेनाली पर चढ़ना एक चुनौती है जिसकी आकांक्षा कई पर्वतारोही करते हैं, लेकिन यह कमजोर दिल वालों के लिए नहीं है। पहाड़ की चरम मौसम की स्थिति और उच्च ऊंचाई इसे कठिन और खतरनाक चढ़ाई बनाती है। Jellyfish के बारे में यहाँ एक मज़ेदार तथ्य है जो निश्चित रूप से आपके दोस्तों को प्रभावित करेगा। क्या आप जानते हैं कि Jellyfish की एक ऐसी प्रजाति है जो जैविक रूप से अमर है? ट्यूरिटोप्सिस दोहरनी परिपक्वता तक पहुंचने के बाद अपने जीवन काल को प्रभावी ढंग से रीसेट करते हुए अपनी किशोर अवस्था में वापस आ सकता है। इसका मतलब यह है कि Jellyfish सैद्धांतिक रूप से हमेशा के लिए जीवित रह सकती है, जब तक कि वह शिकारियों या बीमारी का शिकार न हो जाए। ट्यूरिटोप्सिस दोहरनी को Immortal Jellyfish के रूप में भी जाना जाता है और वैज्ञानिक इसे मानव चिकित्सा में लागू करने की उम्मीद में कोशिकाओं को पुनर्जीवित करने की इसकी अद्वितीय क्षमता का अध्ययन कर रहे हैं। आइए इस तथ्य के लिए समय में पीछे चलते हैं। उन्नीस सौ बासठ में संयुक्त राज्य डाक सेवा ने गलती से एक उल्टे विमान की छवि वाला एक टिकट छाप दिया। आज संग्राहकों के लिए उस टिकट का मूल्य लगभग एक मिलियन डॉलर है।
विचाराधीन टिकट उन्नीस सौ अठारह का इन्वर्टेड जेनी है, जिसमें कर्टिस जेन चार नामक एक बाइप्लेन है, जिसे जेनी के नाम से भी जाना जाता है। त्रुटि तब हुई जब विमान को उल्टा मुद्रित किया गया, जिसके परिणामस्वरूप एक टिकट तुरंत प्रचलन से हटा लिया गया। आज इन्वर्टेड जेनी के केवल कुछ दर्जन उदाहरण ही मौजूद हैं, जो इसे अत्यधिक मूल्यवान संग्राहक वस्तु बनाते हैं। हम एक ऐसे तथ्य के साथ अपनी बात समाप्त करेंगे जो दिलचस्प भी है और उपयोगी भी। क्या आप जानते हैं कि शहद कभी खराब नहीं होता? पुरातत्वविदों को प्राचीन मिस्र की कब्रों में शहद के बर्तन मिले हैं जो हजारों वर्षों के बाद भी खाने योग्य हैं। शहद की अनूठी रासायनिक संरचना इसे बैक्टीरिया और अन्य सूक्ष्मजीवों के प्रति प्रतिरोधी बनाती है। यही वजह है कि इसकी शेल्फ लाइफ इतनी लंबी होती है। वास्तव में अगर सही तरीके से संग्रहित किया जाए तो शहद अनिश्चित काल तक चल सकता है। शहद न केवल स्वादिष्ट होता है, बल्कि इसमें जीवाणुरोधी और सूजनरोधी गुणों सहित कई स्वास्थ्य लाभ भी होते हैं। हमें आशा है कि आपको हमारी मनोरंजक तथ्यों की यह खोज पसंद आई होगी। हमें उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और आपने कुछ नया सीखा होगा। कृपया ऐसे ही और मनोरंजक जानकारी वाले वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करने पर विचार करें। देखने के लिए धन्यवाद। मंडळाच्या वतीने आपले आभार।